हेलो दोस्तों, स्वागत है Polytechnic Studies पे। मैं हूं आरके सिंह एंड हम लोग कंटिन्यू कर रहे थे engineering mechanics चैप्टर चल रहा था Simple lifting machine. एंड दोस्तों हम लोग बात कर रहे थे मशीन के बारे में, तो हम लोगों ने ऑलरेडी तीन मशीन को जो है डिस्कस कर लिए हैं। फर्स्ट वन हम लोगों ने डिस्कस किया था सिंपल wheel and axle के बारे में, उसका थ्योरी देखा था, फॉर्मूला डिराइव किया था, देन हम लोगों ने न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व करा था। सेकंड में हम लोगों ने बात की थी डिफरेंशियल wheel and axle, उसका भी थ्योरी हम लोगों ने देखा था, देन फॉर्मूला डिराइव किया था एंड न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व करा था। एंड थर्ड हम लोगों ने बात किए थे वर्म एंड वर्म व्हील के बारे में, उसका भी थ्योरी देखा है हम लोगों ने, फॉर्मूला डिराइव किया है एंड उसके बाद हम लोगों ने न्यूमेरिकल प्रॉब्लम भी सॉल्व किए थे। तो अगर आपने प्रीवियस क्लासेस नहीं देखे हैं तो बारीकी से इस चैप्टर के सारे क्लासेस जो है बिल्कुल देख लीजिए। अगर आप लोग इस चैप्टर में माहिर होना चाहते हैं तो सारे मार्क्स जो है फुल मार्क्स आप लोग इस चैप्टर से लाना चाहते हैं तो डेफिनेटली सारे क्लासेस को बिल्कुल बारीकी से देखिए। ओके चलो, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको engineering mechanics प्लेलिस्ट का लिंक। उस लिंक पे क्लिक करते ही डायरेक्ट प्लेलिस्ट में, प्लेलिस्ट में आपको सारे क्लासेस जो है मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो आज हम लोग बात करेंगे फोर्थ मशीन जो कि है सिंगल परचेस Winch Crab. ठीक है, सिंगल Purchase Winch Crab. तो नाम से थोड़ा सा अजब किस्म का लग रहा है, लेकिन मशीन तो है बहुत ही सिंपल, इसलिए इसको Simple lifting machine कहा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग जो है वेलोसिटी रेशियो को इंक्रीज करने के लिए, ओके, वेलोसिटी रेशियो को हम लोग इंक्रीज करने के लिए क्या करते हैं, गियर सिस्टम का यूज़ करते हैं। And single purchase winch crab में single set of gear use किया जाता है, मतलब एक ही जोड़ा गियर जो है यूज़ किया जाता है, वन पेयर ऑफ गियर। अगर बात करेंगे डबल परचेस Winch Crab की तो वहाँ पे डबल पेयर मतलब चार गियर जो है यूज़ किया जाता है। तो सिंगल परचेस बहुत ही सिंपल है। इसका अगर प्रैक्टिकल एग्जांपल बताऊं तो फिर आप लोगों ने देखा होगा कि पहले के ज़माने में जो गन्ना का जो रस निकालने का जो मशीन होता था वहाँ पे एक हैंडल ऐसे घुमाया जाता था। ठीक है, तो लगभग ऐसा ही जो है हमारा सिंगल परचेस Winch Crab होता है। तो यहाँ पे मैं आपको डायग्राम दिखा दूंगा तो आपको कंपेयर करने में ईजी होगा कि कैसा आता है। ओके चलो, तो सिंगल परचेस Winch Crab क्या है दोस्तों, Winch crab are lifting machine. तो यहाँ पे कुछ बातें पहले हम लोग लिख लेते हैं, देन उसके बाद डायग्राम जो है ड्रॉ करेंगे। विंच, अच्छा winch, winch crabs are simple lifting machine, machine in which, in which velocity ratio is increased by is, is Increased by using gears, ठीक है, using gears in single purchase winch crab. SPWC से मैं यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म के लिख, करके लिख रहा हूँ, single purchase winch crab only one pair, one pair of gear are used, ठीक है, okay, only one pair of gear are used. चलो अब मैं चले जाते हूँ डायरेक्ट डायग्राम पे। डायग्राम में थोड़ा उस साइड में ड्रॉ करूँगा ताकि हमें क्या हो, इधर कुछ करने के लिए जगह मिल जाए। तो चलो यहाँ पे सबसे पहले तो मैं लेता हूँ एक सैप्ट, जिस सैप्ट पे लगा होगा इधर हैंडल। तो हैंडल के जगह पे हम लोग क्या ले सकते हैं, बोलो, पुली भी ले सकते हैं। तो हैंडल लगा दिया, आप हैंडल से इसको मैं घुमाऊंगा। ओके, दिख रहा है आपको हैंडल, आई थिंक दिख रहा होगा, कोई बात नहीं। चलो इधर हम लोग अभी लगाएंगे एक बियरिंग सिस्टम ताकि ये घूमे। इधर भी हम लोग लगाएंगे एक बियरिंग सिस्टम इसको घुमाने के लिए। अब हैंडल से हम लोग इसको इजीली जो है घुमा सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे अब हम लोग लगाएंगे एक गियर जिसको हम लोग कहते हैं पिनियन, ठीक है। तो इसको मैं ब्लैक से ही ड्रॉ कर लेता हूँ। तो यहाँ पे जो है गियर लगाता हूँ। अब ये गियर आपको फ्रंट से दिख रहा है तो आपको इसका टीथ ऐसे कुछ ऐसे दिखेगा, ठीक है। This is the teeths of the gear, ठीक है। अगर आप लोग इस साइड से देखेंगे तो गियर हमारा कुछ कैसा होता है, गियर बोलो ऐसा होता है ना gear, this is our gear, okay, ऐसा होता है गियर। तो ये पूरा ऐसा ही होगा। तो इसको आप लोग इस साइड से देख रहे हैं, that is आपको कुछ ऐसा दिख रहा होगा। ये जो टिप्स है ये आपको एक लाइन पे दिखेगा, ओके, ठीक है। चलो तो फ्रंट व्यू, साइड व्यू आप लोग तो जानते होंगे क्योंकि इंजीनियरिंग ड्राइंग में आप लोग ये सब चीज़ें जो है कर चुके हैं। टॉप व्यू क्या होता है, फ्रंट व्यू क्या होता है, साइड व्यू क्या होता है, क्रॉस सेक्शनल व्यू सभी लोग जो है जानते होंगे। ओके, ये गियर, अब इसको अगर हम लोग घुमाएंगे हैंडल तो ये भी आपका घूमेगा। अब ये किसको घुमाएगा बोलो, यहाँ पे और एक गियर होगा जिसको मैं अभी दूसरे कलर से ड्रॉ करने वाला हूँ, नहीं तो आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। चलो ये हमारा दूसरा gear, that is our gear. And यहाँ पे भी क्या होगा, ऐसे टिथ्स होगा, ठीक है। एंड ये दोनों टिथ्स जो है, इसका इसका टिथ जो है आपस में ऐसे कनेक्ट रहेगा कुछ इस तरह से। देखो ये ऊपर वाला टिथ ऐसा है, नीचे वाला टिथ ऐसा है, तो ऐसे कनेक्ट रहेगा। मतलब ये ऊपर वाला घूमे तो नीचे भी घूम, घूमना चाहिए, ओके, नीचे भी घूमना चाहिए, ओके। तो ये जो नीचे गियर है ये भी एक सैप्ट के साथ ऐसे जुड़ा होगा, this is our another shaft, okay. यहाँ पे फिर से bearing system, that is bearing system, and इधर भी आपका बियरिंग सिस्टम, ठीक है, ओके। अब आप लोग बताइए कि मैं अगर इसको घुमाऊंगा तो डेफिनेटली ये घूमेगा, ये घूमेगा तो फिर ये भी घूमेगा। एंड इसके साथ इधर जो है हम लोग क्या लगाते हैं, एक लोड ड्रम लगाते हैं। अच्छा, ये ऐसे लोड ड्रम हम लोगों ने लगा दिया, ठीक है, जहाँ पे हम लोग रस्सी को लपेटेंगे, ऐसे हम लोग इसको रस्सी पे लपेटेंगे ऐसे, ठीक है ना, ऐसे रस्सी को लपेटेंगे एंड इधर से क्या होगा, लिफ्ट, लिफ्ट होगा क्या, लोड, ओके, ठीक है ना। तो हैंडल को अगर हम लोग एक तरफ घुमाएँगे तो इधर ये ऊपर उठेगा या फिर नीचे उतरेगा, ऑपोजिट दिशा में घुमाएँगे तो फिर वो नीचे उतरेगा या फिर ऊपर जाएगा, ठीक है। सपोज हम लोग इसको ऐसे घुमा रहे हैं ऐसे, तो ये हम लोग मान लेते हैं ये ऊपर जा रहा है, ये ऊपर जा रहा है, तो उल्टा दिशा में घुमाएँगे तो वे क्या होगा, वो नीचे जाएगा डेफिनेटली, ओके। ये हमारा होता है पूरा system, that is our single purchase winch crab. तो आप लोगों ने ये वाला सिस्टम कहीं पे देखा होगा या नहीं? तो यहाँ पे मैंने कंपेयर किया किसके साथ बोलो, मैंने कंपेयर किया था गन्ना का जो रस निकालने का जो मशीन होता है वो लगभग ऐसा ही मशीन होता है ना, ठीक है। तो वहाँ पे भी दो ऐसे ड्रम होते हैं, ड्रम के बीच में ऐसे लोड को रखा जाता है, गन्ना को ऐसे घुसाया जाता है, तो वहाँ पे भी जो है हमें फोर्स तो लगाना होता है ना, तो लगभग एक ही जैसा मशीन है, सिर्फ कंपेयर करने के लिए आप लोगों को मैं बता दिया उसका एग्जाम्पल, ओके। चलो तो अब देखो, अब हम लोग चले आते हैं इसका थ्योरी पार्ट कि कैसे इसका हम लोग जो वेलोसिटी रेशियो है कैसे डिराइव करेंगे। तो let suppose the length of the handle is L, जैसे कि हर बार होता है, ठीक है। एंड यहाँ पे इसको हम लोग कहते हैं पिनियन, ये जो गियर है इसको हम लोग कहते हैं पिनियन, क्योंकि ये इसको घुमा रहा है, ये इसको घुमा रहा है, तो ये पिनियन हो गया, ठीक है। एंड इसको हम लोग कहते हैं super gear, super gear, okay. इसका जो टीथ नंबर है this is T one, and इसका जो टीथ नंबर है वो टी टू, एंड इसको हम लोग कहते हैं लोड ड्रम, लोड ड्रम, क्योंकि यहाँ पे जो है लोड को लिफ्ट रहा है, तो इसका हम लोग डायमीटर मान लेते हैं डी, डी, ओके, ठीक है। और कोई चीज़ छूटा है क्या? नहीं छूटा है, और कोई चीज़ जो है नहीं छूटा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग लिख सकते हैं, आ, let T one is equal to number of teeths, number of teeths of pinion, ठीक है। T two is equal to क्या है, number of teeths of super gear. ये आप लोग जो है लिख के रखिए क्योंकि वरना आप लोग जो है भूल जाएँगे, ओके, ठीक है। एंड एल क्या है, length of the lever, length of the lever, ठीक है। एंड उसके बाद हम लोगों ने क्या लिए हैं, और एक चीज़ लिए हैं, D is the diameter metre of the load drum, लोड ड्रम, ठीक है, D is the diameter of load drum. And और दो चीज़ें हैं जो कि है P, P is the effort, effort ये तो आप जानते होंगे, डब्ल्यू इज द क्या है, लोड। ओके, तो this are the thing that you have to write down. तो ये सारी चीज़ें जो है आप लोग लिख लीजिए। अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं, अभी हम लोग इसका कंसेप्ट समझेंगे कैसे कैसे चीज़ें जो है आगे जा रहा है। ओके, कैसे कैसे चीज़ें जो है आगे जा रहा है। अब देखो, अब आप लोग थोड़ा सा इमेजिनेशन की दुनिया में चले जाइए, ठीक है। मैं जैसे जैसे बता रहा हूँ आप लोग वैसे वैसे सोचिए अपने दिमाग में। पहला तो इस हैंडल को मैंने यहाँ पे पकड़ा, ओके, जस्ट पकड़ लिया हैंडल को। अब ऐसे मैं इसको घुमाऊंगा एक पूरा चक्कर, मतलब यहाँ से मैंने स्टार्ट किया था, इसको पूरा ऐसे घुमा के मैं फिर से वहाँ पे ले जाऊँगा, तो क्या होगा, एक चक्कर होगा। अब ये अगर एक चक्कर मारेगा तो ये शैफ्ट जो है ये भी तो एक चक्कर मारेगा, इसके साथ कौन जुड़ा है, पिनियन, तो पिनियन भी एक चक्कर मारेगा, ठीक है। इसके एक चक्कर से इसका एक चक्कर हो रहा है, लेकिन देखो इसके टीथ नंबर कितना है, टी वन, इसका टी टू। तो ऐसा नेसेसरी नहीं है, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि ये एक, एक चक्कर मारेगा तो ये एक चक्कर मारेगा, ऐसा ज़रूरी नहीं है। अगर दोनों का नंबर ऑफ टीथ्स इक्वल रहेगा, दोनों का नंबर ऑफ टीथ अगर इक्वल रहेगा तो ही ये दोनों एक चक्कर करके मारेगा, किंतु ऐसा नहीं होता है। लेकिन ऐसा नहीं होता है, ऐसा करेंगे तो फिर इसका बनाने का कोई फ़ायदा ही नहीं। तो हम लोग क्या करते हैं, टीथ नंबर में थोड़ा सा हेर फेर कर देते हैं, टीथ नंबर में जो है हेर फेर कर देते हैं। अगर हमें कम, अ, एफर्ट डालना है, ज़्यादा लोड निकालना है, तो हम लोग जनरल टी टू को ज़्यादा रखते हैं। ओके, अगर हमें जा-, मतलब ज़्यादा एफर्ट डालते हुए हमें ज़्यादा एफर्ट, अ, ज़्यादा लोड लिफ्ट कराना है तो हम लोग टी वन को ज़्यादा रखेंगे, ठीक है। ओके, ठीक है ना। चलो ये हो गया हमारा क्या, ये हो गया हमारा पूरा इमेजिनेशन प्रोसेस। अभी हम लोगों ने कंप्लीट नहीं किए हैं तो फिर से शुरू करते हैं। चलो देखो, हैंडल को मैंने यहाँ से पकड़ा, ऐसे पूरा घुमा के एक चक्कर मारा, तो ये हैंडल एक चक्कर घूम गया, तो ये टी वन भी एक चक्कर घूमेगा, ये जो पिनियन है ये भी एक चक्कर घूमेगा। अब इसके एक चक्कर से ये कितना घूमेगा ये हमें कैलकुलेट करना है। कैसे कैलकुलेट करेंगे, number of teeths of pinion divided by number of teeths of super gear, इसके दांत संख्या बाई इसके दांत संख्या, ठीक है, इसके दांत संख्या उसको डिवाइड करेंगे इसके दांत संख्या से, तो उतना रोटेशन इसका होगा, उतना रोटेशन अगर इसका होगा तो इसका भी उतना ही रोटेशन होगा। ये जितने बार घूमेगा ना ये भी उतने बार घूमेगा। ओके, एंड ये कितना रस्सी को लपेटेगा वो तो हम लोग इसके, अम, डायमीटर के साथ इसका जो सर्कमफेरेंस है उतना हम लोग निकाल सकते हैं। चलो अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है, अभी हम लोग जो है आगे बढ़ते हैं। चलो तो फिर पहले तो इरेज कर देता हूँ इसको। अभी जो बातें जो मैं लिखने वाला हूँ ना, ठीक है, वो बातें आप लोग लिखिए, उसको समझिए, देन हम लोग धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे, कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे। ओके, अब क्या है कि हम लोग लिखेंगे on one rotation, on one rotation of lever there is, there is also one rotation. अच्छा, वन रोटेशन नहीं दिख रहा है क्योंकि उस, उस तरफ थोड़ा सा पानी लगा हुआ है, तो इसको मैं हटा देता हूँ। चलो हमारा हो गया one rotation of the pinion, ठीक है। हैंडल अगर एक बार घूमेगा पूरा तो पिनियन भी एक बार घूमेगा, ठीक है। For, for one rotation of the pinion, pinion the super gear, the super gear will have, will have revolution, revolution. इधर क्यों नहीं लगा, पानी है इधर। कितना रेवोल्यूशन होगा बोलो, T one by T two, ठीक है, T one by T two times, तो इतना बार वो घूमेगा। ओके, अब कितने बार घूमेगा वो तो डिपेंड करता है कि कितने नंबर ऑफ टीथ्स लिए हैं, कैसे कैसे हम लोग डिजाइन किए हैं, पिनियन के लिए कितना टीथ रखे हैं एंड सुपर गियर के लिए कितना टीथ रखे हैं। तो अल्टीमेटली हमारा ये आता है T one by T two. Okay, and अगर ये, ये जो सुपर गियर है वो अगर T one by T two घूमेगा, ठीक है, वो अगर एक बार घूमता है तो ये भी तो एक बार घूमता है ना, तो ये अगर T, T one by T two घूमेगा तो ये भी T one by T two घूमेगा। Okay, for one rotation of super gear, super gear there is also one rotation of, rotation of the load, load drum, ठीक है। सुपर गियर अगर एक बार घूमेगा तो लोड ड्रम भी एक बार घूमेगा। So for T one by T two rotation of super gear, super gear T one by T two rotation of, of load drum, ठीक है। तो सुपर गियर अगर T one by T two times घूमेगा तो लोड ड्रम भी कितना घूमेगा, T one by T two. Now, now consider the length, ठीक है, length moved by load in one rotation, one rotation of load drum. Load drum एक बार घूमने से, ये अगर एक बार घूमेगा तो कितना लोड ऊपर जाएगा, कितना लेंथ ऊपर जाएगा, नीचे जाएगा, वो कैसे निकालते हैं हम लोग, उसको निकालते हैं हम लोग उसके सर्कमफेरेंस पाई डी, ओके, इससे। तो अगर T one by T times घूमेगा, T one by T two times घूमेगा रोटेशन, डिस्टेंस कितना होगा, डिस्टेंस मूव्ड, एक बार में अगर इतना डिस्टेंस लोड हमारा मूव करता है तो T one by T two times घूमने से क्या होगा, वो कितना मूव करेगा, pi D into T one by T two, ठीक है, ये हमारा घूमेगा लोड, इतना लोड हमारा जो है मूव करेगा, ठीक है। बात समझ में आया हम लोगों ने क्या निकाले हैं। अब इसको थोड़ा सा पढ़ लीजिए, फिर उसके बाद हम लोग फिर से वो वाला प्रोसेस इमेजिन करने वाले हैं कि कैसे कैसे काम कर रहा है। ओके, चलो let's come on this topic now. आप लोग देखिए ये हमारा मशीन है, क्या मशीन है, कौन सा, सिंगल परचेस विंच क्रैब। तो इस हैंडल को मैं एक बार ऐसे घुमाऊंगा, पूरा घुमाऊंगा, तो ये जो पिनियन है ये भी एक बार घूमेगा, एंड ये अगर एक बार घूमेगा तो ये उसके साथ जो ये सुपर गियर है ये कितनी बार घूमेगा, T one by T two. अब टी वन क्या है, number of teeth of pinion, and T two क्या है ये। तो ये हमारा कितना घुमा बोलो, T one by T two. अगर ये T one by T two घूमेगा तो फिर ये भी तो T one by T two घूमेगा। ये T one by T two घूम रहा है तो ये भी T one by T two घूम रहा है। अगर ये T one by T two घूम रहा है तो फिर वो कितना लोड को कितना डिस्प्लेस करेगा। अब हम लोग जानते हैं कि ये एक बार घूमने से यह आपका जाता है पाई डी, पाई डी, लेकिन असल में घूम रहा है कितनी बार, T one by T two, तो कितना डिस्टेंस आएगा बोलो, बस मल्टीप्लाई कर दो, एक बार में इतना, तो T one by T two में कितना, इतना। ये हमारा हो गया डिस्टेंस मूव बाई क्या, डिस्टेंस मूव बाई आपका लोड। एंड अगर एफोर्ट की बात करें तो एफोर्ट की तो ईजी है, एफोर्ट की हम लोग निकालते हैं two pi L. Effort always होगा क्या, टू पाई एल। एफोर्ट अगर एक बार घूमता है तो वो कितना मूव करता है, टू पाई एल, ठीक है। चलो तो अब हम लोग जो है वेलोसिटी रेशियो निकाल सकते हैं, क्योंकि हम लोग जानते हैं एफोर्ट कितनी मूव करता है, two pi L, and load कितना मूव करता है वो हम लोग ने अभी निकाले हैं। तो जस्ट अब हम लोग करेंगे क्या, फॉर्मूला देखेंगे, ठीक है। जस्ट हम लोग अभी फॉर्मूला देखने वाले हैं सिंगल परचेस विंच क्रैब का।
Velocity ratio is equal to होगा क्या, distance, distance moved, moved by effort, effort, ठीक है। एंड नीचे क्या होगा, distance moved by load. Okay, तो डिस्टेंस मूव बाय एफर्ट क्या है, टू पाई एल। नीचे क्या होगा, distance move by pi D into T one by T two, and इसको कैलकुलेट करेंगे तो two L by D into T two by T one, ठीक है। That is our formula for velocity ratio. Okay, and mechanical advantage क्या होगा, डब्ल्यू बाई पी। तो हम लोग ये जानते हैं mechanical advantage load by effort, तो एफिशिएंसी क्या होगा, W by P divided by two L D into T two by T one, and ultimately हमारे पास क्या आ जाएगा, W by P into D into T one, नीचे होगा क्या, two L into T two. This is the formula for efficiency. तो एफिशिएंसी आप लोग फॉर्मूला मत याद रखिए, एफिशिएंसी का फॉर्मूला बिल्कुल मत याद रखिएगा किसी भी मशीन के लिए। आप क्या कीजिएगा कि वेलोसिटी रेशियो का अगर ये याद रखते हैं तो भी काम हो जाएगा। मैकेनिकल एडवांटेज तो ये याद हो जाएगा क्योंकि डब्ल्यू बाई पी है, इससे अलावा कुछ है नहीं, ठीक है। तो आपको सिर्फ हर एक मशीन के लिए उसका वेलोसिटी रेशियो का फॉर्मूला जो है याद करना है। ओके, कंसेप्ट समझ के अगर याद करेंगे तो ज़्यादा याद रहेगा, अगर आप लोग रट्टा मारेंगे तो फिर रॉन्ग होने का चांसेस तो रहता है ना दोस्त, ठीक है ना। तो आप लोग इसको याद रखिएगा। तो इसके बाद मैकेनिक, अ, एफिशिएंसी निकालना बहुत ईजी है, mechanical advantage by velocity ratio. Mechanical advantage जो निकलेगा उसको ऊपर लगा दो, वेलोसिटी रेशियो को नीचे लगा दो, बस काम हो जाएगा आपका। ओके डन, ठीक है। चलो तो नाउ हम लोग क्या करेंगे, अभी एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे जैसे कि करते हैं। तो प्रॉब्लम जो है वो बहुत लंबा है लेकिन सोल्यूशन उसका बहुत ईजी है, ठीक है। तो क्वेश्चन में अगर मशीन से सवाल पूछा जाता है, खास करके अगर आपको डिफ़िकल्ट मशीन से सवाल पूछा जाता है, तो फिर क्वेश्चन का जो साइज होगा वो ज़्यादा होगा, ठीक है। एंड क्वेश्चन का साइज देख के बत-, मतलब डर मत जाइएगा, क्योंकि क्वेश्चन का साइज बड़ा हो सकता है लेकिन उसका सोल्यूशन जो है वो बहुत ही छोटा होता है। ओके, तो ज़्यादातर बच्चे क्या करते हैं कि क्वेश्चन इतना बड़ा है, कितना लंबा सॉल्व सोल्यूशन होगा इसका, नहीं नहीं बाबा मैं ये नहीं करूँगा, तो ऐसे करके जो है वो पीछे हट जाते हैं। लेकिन एक्चुअली जितना बड़ा क्वेश्चन होता है, मतलब उतनी डेटा आपको दिया जाता है, तो वो भी और ज़्यादा आसान हो जाता है, ठीक है। ओके, तो मशीन के लिए तो आपको बिल्कुल डरना नहीं है। मशीन सारे क्वेश्चन चाहे जैसा भी क्वेश्चन आए आपको सॉल्व करके आना है। ओके, आपको सॉल्व करके आना है, क्योंकि मैं आपको पूरा कंसेप्ट सिखा रहा हूँ। ओके, बिल्कुल छोड़िएगा मत, छोड़िएगा तो फिर मेरा नाक जो है कट जाएगा, ठीक है।
चलो अब हम लोग क्वेश्चन लिखते हैं, in a single purchase crab winch. चलो क्वेश्चन मैं लिख के लिखाता हूँ क्योंकि बहुत ही लंबा क्वेश्चन है, इतना छोटा छोटा क्वेश्चन होता तो मैं डायरेक्ट लिखा देता। Q one in a single in a single purchase purchase winch crab, ठीक है, अच्छा इसको ऐसे रख देते हैं, winch crab the diameter the diameter of the drum of the drum is 20 centimeter and the number of teeth and the number of teeth and the number of teeth of the pinion pinion and super gear are are 30 and 120, 30 and 120 respectively, ठीक है, respectively. Okay, then determine the velocity ratio, determine the velocity ratio, velocity ratio. Okay, and कहा गया है if the handle, if the length of the, if the length of of the handle या फिर लीवर भी आपको कहा जा सकता है, लीवर इज 60 सेंटीमीटर। ओके, दूसरा क्वेश्चन है, ये एक नंबर क्वेश्चन हो गया, इसका दूसरा पार्ट है। कहा गया है if in the machine, if in the machine, if in the machine an effort of 50 newton, an effort of 50 newton raised a load of 1 kilonewton, raised a load of 1 kilonewton, state whether the machine is reversible or not. Then state whether the machine is reversible at the above at the load and effort.
चलो, तो क्वेश्चन बहुत ही लंबा है, ओके, बट इसका सोल्यूशन बहुत ईजी है। फर्स्ट वन आप लोग पढ़िए इसको। In a single purchase winch crab the diameter of the drum is 20 centimetre. अब ड्रम क्या है, वो लोड ड्रम, ठीक है। And the number of teeth of the pinion and super gear, तो pinion T one and T two आपका सुपर गियर का टीथ वो दिया गया है, टी वन टी टू दोनों दिया गया है, डी भी दिया गया है। Determine the velocity ratio if the length of the handle is 60 centimetre. तो हैंडल का लेंथ कितना है, 60 सेंटीमीटर है। तो सारी चीज़ें तो आपको दिया गया है, वो हो गया एक, यहाँ से हम लोग वेलोसिटी रेशियो निकाल सकते हैं। And second, if the machine machine and effort in the machine, if in the machine an effort of 50 newton is raised a load of 1 kilometre, मतलब उस मशीन में हम लोग 50 न्यूटन लोड लगा के, सिर्फ 50 न्यूटन लोड लगा के हम लोग जो है 1 किलो न्यूटन बोले तो 1000 न्यूटन लोड को लिफ्ट करा सकते हैं। तो इस केस में, इस केस में मशीन हमारा रिवर्सिबल है या फिर नहीं है। तो रिवर्सिबिलिटी का कंसेप्ट मैंने आप लोगों को समझाया था कि एफिशिएंसी इतना होने से रिवर्सिबल हो जाता है, एफिशिएंसी इतना होने से हमारा जो मशीन है वो सेल्फ लॉकिंग मशीन हो जाता है। तो वो मैंने आप लोगों को समझाए थे। एंड इसीलिए मैं कहता, कहता हूँ आप लोगों को हर वक्त कहता हूँ कि सारे क्लासेस को बारीकी से देखिएगा तो फिर कोई भी समस्या आपको नहीं होगा, अगर नहीं देखिएगा तो फिर समस्या तो हरदम होना ही है। ओके, चलो तो फिर हम लोग डायरेक्ट सोल्यूशन पे चले आते हैं। फर्स्ट वन हम लोग करेंगे। अ, पहले तो आपका डी दिया गया है 20 सेंटीमीटर, ठीक है। टी वन क्या दिया गया है, T one is the teeth of pinion, okay, T one is the teeth of pinion that is 30, and T two is the teeth of, uh, super gear that is 120, okay, and length of the handle is, uh, 60 centimetre. Okay, so what is the, uh, formula for velocity ratio? What is the formula for velocity ratio? बोलो वेलोसिटी रेशियो का फॉर्मूला क्या है? वेलोसिटी रेशियो का फॉर्मूला क्या था आप लोगों के लिए, क्या निकाला था हम लोगों ने? Two L T two, two L T two by, by क्या करना है, टी वन करना है इधर एंड डी करना है। ओके, ठीक है ना, this is our simple formula. And इस फॉर्मूला में सारे वैल्यू जो है लगा दिए फटाफट से। टू इंटू एल बोले तो सिक्सटी इंटू टी टू बोले तो वन ट्वेंटी एंड इधर डी बोले तो आपका ट्वेंटी एंड टी वन थर्टी। तो टू से इसको काटिए और ये क्या हो जाएगा आपका टेन हो जाएगा, टेन से इसको काटिए सिक्स हो जाएगा एंड ये थर्टी इंटू फोर जार तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर। ठीक है, this is our call twenty four. ठीक है, तो velocity ratio of the machine क्या निकला हमारा, ओनली ट्वेंटी फोर निकला।
ओके, अब दूसरी बात कहा गया है कि इसमें हम लोग एफर्ट कितना डाल रहे हैं, सिर्फ 50 न्यूटन, एंड लोड कितना लिफ्ट हो रहा है 1 kilonewton. For second question P is equal to 50 newton and W is equal to, oh sorry, 1 kilonewton, 1 kilonewton is equal to one thousand, one thousand newton. Okay, 1000 newton, 1 kilonewton बराबर क्या होता है, 1000 न्यूटन। तो मैकेनिकल एडवांटेज क्या हो गया बोलो, मैकेनिकल एडवांटेज W by P बोले तो 1000 बाई 50, अगर इसको काटेंगे तो ये होगा हमारा 20। तो मैकेनिकल एडवांटेज हमारा मिल गया है। तो अब एफिशिएंसी निकालने में कितनी देर लगेगा बोलो, कितनी देर लगेगा? तो आप बोलेंगे कि जस्ट अ सेकेंड सर, हम लोग एक सेकेंड में आप लोगों को आपको जो है करके देते हैं ये सॉल्यूशन। तो ये हमारा होगा वी आर। तो एम ए क्या है हमारे पास 20, वी आर क्या है 24। अगर इसको काटेंगे तो क्या मिलेगा हमारा एफिशिएंसी, ओके क्या मिलेगा हमारा एफिशिएंसी बोलो, 24 20। तो दो से इसको काटो, ये हमारा मिलेगा क्या 0.833, ठीक है, 0.833 कुछ इस तरह का आंसर आएगा, 0.8333, ठीक है। तो इसके आगे और भी कुछ है लेकिन नॉट रिक्वायर्ड, तो हम लोग यहाँ पे रखेंगे। इसको परसेंटेज में करेंगे तो 100 से गुना कर दो तो ये होगा 83.33 समथिंग परसेंट। ओके, मतलब हमारा जो, आ, मतलब हमारा जो एफिशिएंसी है वो 50 से 50% से क्या है, ग्रेटर है। तो अब आप लोग मुझे बताएंगे कि एफिशिएंसी अगर किसी भी मशीन का एफिशिएंसी 50% से ग्रेटर है तो उसका मतलब क्या है बोलो, उसका मतलब है वो मशीन रिवर्सिबल है। अगर 50% से कम होता है तो वो सेल्फ लॉकिंग मशीन होता है। ओके, तो यहाँ पे हमारा जो एफिशिएंसी निकला इस मशीन के लिए तो वो क्या है, वो आपका क्या है बोलो, वो आपका रिवर्सिबल है, ठीक है। तो द मशीन इज, आंसर कुछ इस तरह से लिखेंगे, आंसर कुछ जो है इस तरह से लिखेंगे, the machine, the machine is reversible at the given load, given load and effort, ठीक है। ओके, तो इस लोड एंड इस एफर्ट के लिए ये जो मशीन है हमारा ये रिवर्सिबल है। ओके, अगर एफर्ट दूसरा दिया जाता कि या फिर लोड अलग वैल्यू का दिया जाता तो वो हो सकता था वो आपका सेल्फ लॉकिंग बन जाता या फिर रिवर्सिबल बन जाता, तो वो डिपेंड करता है लोड पे एंड एफर्ट पे। ओके, तो this is our the solution, this is our solution. आपको क्वेश्चन कितना लंबा, देखो क्वेश्चन हमारा जितना लंबा था उससे कम जगह में जो है हमारा सॉल्यूशन बन गया, मतलब यहाँ से आपको मिल गया कुल फाइव मार्क्स मार्क्स, ठीक है। और इससे भी ज़्यादा डिफिकल्ट अगर पूछा जाए तो आपको टेन मार्क्स का भी सवाल देखने को मिल सकता है। Okay, that is why every machine is important and सभी मशीन की थ्योरी को आपको अच्छी तरह से सीखना है। ओके, हम लोगों ने अब तक चार मशीन जो है कर लिए हैं और चार या फिर पांच मशीन जो है रह गया है, तो उसको भी हम लोग बहुत जल्द कर लेंगे। एंड जितने भी मैंने ऑलरेडी करा दिए हैं ना, तो सारे चीज़ों को आप लोग प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि हम लोग जो है सारे सिलेबस को कंप्लीट करने के बाद प्रैक्टिस में जाएंगे, तब आपको मैं ज़्यादा टाइम नहीं दूंगा प्रैक्टिस करने के लिए, सिर्फ मैं आपको बराबर क्वेश्चनों का बाहर लगा दूंगा। ओके, चलो तो इस क्लास को हम लोग यही पेन करते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसके अपग्रेडेड वर्जन को देखेंगे, बोले तो डबल परचेस Winch Crab, ठीक है, डबल परचेस Winch Crab, जहाँ पे एक गियर के, एक जोड़ा गियर के जगह पे दो गियर हम लोग लगाएंगे, मतलब दो पेयर लगाएंगे, चार गियर टोटल होगा। ओके, चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना पढ़ाई बराबर करते रहना एंड अपना तबीयत का ख्याल रखना, एंड मिलेंगे हम लोग। Okay, thank you very much.